स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी नमस्कार दोस्तों स्वास्थ और सौंधरी में आपका एक वैब फिर सस्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रोजाना रात में सोने से पहले चहरे पर गुलाब जल यानि रोजवाटर के साथ नारियल तिल यानि कोकोनट टोय लगाने के कुछ पहतर इन फैदों के बारे में यदि आप रूखी और बेजान त्वचा से छटकारा पाना चाहती हैं और चाहती हैं कि आपके सकिन लंबे समय तक यंग और ग्लोइंग दिखे तो फिर अपने सकिन के रुटिन में गुलाब जल के साथ नारियल तिल को ज़रूर शामिल करें गुलाब जल और नारियल तिल तुचा के लिए बेहत फाइदबन माना गया है। रोजाना रात में गुलाब जल और नारियल तिल को साथ मिलाकर लगाने से इसकिन की कई प्रॉब्लम्स को फिक्स करण में मदद मिलती है। गुलाबचल और नारियल तिल दोनों ही chemical free होते हैं इसलिए इने साथ में लगाने से तुचाप पर किसी भी प्रकार का side effect देखने को नहीं मिलता है। नियमित अपने चेरे पर गुलाब चल में नारियल तिल मिलाकर लगाने से तो जब मुलायम वह चमकदार बनी रहती है। देखा जाये तो गुलाब चल और नारियल तिल दोनों को अलग-अलग इस्तेमाल करना भी फायदा पहुचाने वाला ही होता है। लेकिन जब तोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो गजब का फायदा देखने को मिलता है। तो फिर गुलाब चल और नारियल तिल को अपने चेरे पर कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए पनेरे इस वीडियो के साथ। इसके लिए एक बॉल में तीन से चार चमच गुलाब जल ले ले। इसके बाद इसमें एक चोटा चमच नारियल तिल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले। जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे किसी एर टाइट कंटेनर में भर कर स्टोर कर ले। इस पैक को वन वीक के लिए फ्रेज में स्टोर किया जा सकता है। अब यह गुलाब जल और नारियल तिल से बना पैक इस्तमाल मिलाने के लिए तैयार हो चुका है। रोजाना रात में सोने से पहले इस पैक को लगाने से काफी बहतर रिसर्ट देखने को मिलते हैं। गुलाब जल और नारियल तिल से बना पैक इसकिन के लिए काफी बेनिफिशल माना जाता है। रोजाना रात में सोने से पहले इसे अपने तुचा पर लगाने से तुचा का रुखा बंदूर हो जाता है साथी चेहरा गलो करने लगता है तो फिर आज आपने इस वीडियो में रोजाना रात में चेहरे पर कुलाब चल यानि रोज वाटर के साथ नारियनति लगाने के कुछ पहतर इन फायदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा हमारे नएने स्वास्ति और सवांदरी संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तदा हमारे वीडियो पसंद आई हो तिसे लाइक और शेर जरूर करे ताकि इसी तरह हम नएने जानकारियां आप तप पहुचाते रहें धन्यवाद